सबी दोस्तों को जहिन EOC के भती जो 2024 में आई है इसमें आप लोग की टोटल वेकेंसी 730 है और इसके लिए आज से online form apply स्टार्ट हो चुका है तो आप लोग EOC के official website पर जाकर इसके लिए online form apply कर सकते हैं form apply करने का जो last date है वो 22 दिसंबर 2024 है तो आप लोग 22 दिसंबर 2024 से पहले इसके लिए online form apply कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि EOC की जो भरती आई है इसका जो admit card आएगा वो कितने percentage पर आएगा और एक साथ हम लोग दो post के लिए form apply कर सकते हैं या फिर नई कर सकते हैं इन सभी के बारे में आप लोगों आज के इस वीडियो में हम बताने वाले तो बस आप लोग से रिक्वेस्ट की वीडियो को पुरा लाज तक देखेगा चैनल अपने तो अपने चैनल को सस्काइब किजिएगा और अभी तक आप लोग हमारी टेलि हम चैनल के मादेम से दे दिया करते हैं तो चलिए हम लोग आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको इसके बारे में पुरी डिटेल से जानकारी हम देते हैं सबसे पहले आप लोग को हम बताना चाहते हैं कि AOC की भरती जो 2024 में आई है इसके लिए जो एडिमिट कर आएंगे वो तेंत क्लास के परसेंटेज पर आप लोग के एडिमिट कर आने वाले हैं जिसका सबसे ज़्यादा परसेंटेज होगा उसी का एडिमिट कर आएगा चास हजार पलस केंडिएट का AOC भरती जोबिस के लिए एडिमिट का जारी किया जाएगा यहां पर देखे कुछ इंपोर्टेंट बात लिखा गया है बारन नंबर पॉइंट पर वह आप लोग ध्यान से सुनिएगा आप लोग के लिए बहु ज़्यादा इंपोर्टेंट depending on the number of application received the number of candidates for test will be restricted by the system based short listing process short listing process के द्वारा आप लोग का एडिमिट का जारी किया जाएगा based on the marks obtained in the prescribed minimum education qualification for the post यह तो बात आपको पता दिये कि आप लोग का जो 10th में जितना percentage होगा उसी के अधार पर आप लोग का एडिमिट का जारी किया जाएगा पर यहाँ पर ratio बताया गया है कि minimum ratio number of vacancies versus number of admit card shall be one ratio of 50 per post for its category to be maintained for such cut-ups material assistant, tele operator and MTS यानि कि इसका मतलब यह हुआ कि material assistant और tele operator और MTS यह दीनों जो post है इसमें आप लोग के क्या बताएगा है कि जैसे कि example के तौर पर बता दे कि माले कि आप लोग के material assistant में उसे की भरती जो निकाली गई है वो कितनी निकाली गए यह number of vacancies में कितनी है आप लोग की candidate का यानि कि टोटल आप लोग के उनाई 950 सोरी 950 candidate का material assistant में एडिमित का जारी किया जाएगा यानि कि एक one post के लिए 50 candidate को बुलाया जाएगा एक post के लिए 50 candidate का Admit का जारी किये जाएगा ठीक तो उसी तरह से a MTS में बात कर तो MTS में 24 में कितनी is aoc में वह आप लोग कि मात्र i gaza 11 वेकेंसी तो आप लोग का कितना MTS में जारी किया जाएगा आप लोग का Admit Card, वो है आप लोग के सारे 500, सारे 500 Candidate का MTS में Admit का जारी किया जाएगा, और Material Assistant में भी आप लोग के सारे 900 Candidate का Admit Card जारी किया जाएगा, ठीक? यह बात आप लोग समझ में आ गया इसका कतने एक रेशियो 50 का मतलब यही है कि एक पोश्ट के लिए 50 केंडियेट का एडिमिट का जारी किया जाएगा आगे बात करते हैं आगे यहाँ पर लेखा गया है यहाँ पर देखेगा कि जूनियर ओफिस असिस्टेंट इसका जो रेशियो है एक रेशियो 75 यानि कि एक पोश्ट के लिए 75 केंडियेट का एडिमिट का जारी किया जाएगा मतलब कि जैसी कि एकजांपल के तॉर्पा बता दे कि आप लोग की 24 में एओसी की जो फायर में की वेकेंसी आई है वो टोटल 247 वेकेंसी कितनी है 247 तो इसमें हम लोग 75 से गुना कर देंगे तो टोटल जो आप लोगे fireman में candidate का admin का जारी किया जाएगा वो 18,525 candidate का fireman में admin का जारी किया जाएगा ट्रेट्समें की बात करें तो ट्रेट्समें में 389 vacancy है तो इसको हम लोग 75 से गुना करेंगे तो टोटल इसमें आप क्या आजाएगे 29,175 candidate का ट्रेट्समें में admin का जारी किया जाएगा और fireman में 18,525 candidate का admin का जारी किया जाएगा तो यह आप लोग का ratio बताया गया है कि material assistant, tele operator और MTS में आप लोग के एक post के लिए 50 candidate को बुलाए जाएगा और fireman, tradesman, civil motor driver, junior office assistant तो इसमें एक post के लिए 75 candidate का admin का जारी किया जाएगा जितने आप लोग के post होंगे उसमें आप लोग 75 से गुना कर लिजेगा तो उतना आप लोग का admin का जारी किया जाएगा एक post के लिए 50 candidate को बुलाए जाए जाएगा तो उसके मुकाबले आप लोग का ट्रेट्समें में जो कम जा सकता है आप लोग के admin काट का अब admin काट की cut up के बात करें तो देखिए जैसे कि आप लोग को बता है कि ट्रेट्समें में में आप लोग लोग के 29175 के बात करें देखिए जाएगा तो टॉप 29175 के जो है बस admin काट जारी किया जाएंगा जो सुर्वात होता है आप लोग के cut up के मांक्स के तो इसी से आप लोग सुरू किया जाएगा और 29000 का जो है इसी तरह से कटप बना जाएगा माल लिए कि 70 परसेंट तक आपका लाज्ट हो गया ठीक तो 70 परसेंट तक के जितने भी केंडियेट होंगे उन सभी का एडमिट का जारी कर दिया जाएगा तो अभी जो है यह तो बताना मुश्किल हो कितने परसेंट पर आ सकता है लेकिन आप लोग जो ह है केंड़ें फॉर्मः केजिएगा हो सकता है कि 70 परसेंट वालों का एडमीट कारदों । आप लोग Q20 कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं टिक तो यहां पर देखें क्या बताया है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में, पॉइंट नंबर छे में, कि therefore candidates are advised to apply for only one post to which they prefer to appear, मतलब कि आप लोग को केवल एक post के लिए apply करना, अगर आप लोग fireman के लिए apply करते हैं, तो fireman के लिए apply कर सकते हैं, MTS के लिए अपना इकना चाहते हैं, तो MTS के लिए apply कर सकते हैं, और किसी भी region से ढपने यहीं से form apply कर सकते हैं , तो आप लोग देख लिए आप लोग को बता दिये कितनेय का admin का कर सकते हैं चलिए आप लोग से मिलते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में जैहिन बंदे मात्रम